आज मैं आपको बताने वाला हूं Minecraft के कुछ ऐसे सिक्रेट सेटिंग जो कुछ नौच को भी नहीं पता है मैं आउ जाओ क्या अपनी पर सॉरी नौच भाई मैं तो मजाक कर रहा था यह सारी सेटिंग करने के बाद तुम भी एक प्रो प्लेयर बन जाओगे तो विदाउट वेस्टिंग अन्यमोर टाइम लट्स गेट इंट इट वाला सेटिंग करके आप अपनी स्क्रीम पर देख पाऊगे कि आपने वर्ल्ड में कितने दिन तक सर्वाइब कियो तो इसको करने के लिए आपको सेटिंग पर जाना है गेम पर क्लिक करना है और गेम पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर दिख रहा होगा 100 देज प्लेड तो आपको यहां पर इनेबल कर लेना है आपको मिल जाता है, पट यह सेटिंग करने के बाद, अगर आप किसी ब्लोक को मायन करोगी, तो वो आपको मिलेगा ही नही, तो आपको सबसे पहले सेटिंग में चले जाना है, गेम पर क्लिक करना है, यहाप पर टाइल ड्रॉप plants को ऊफ कर देना है, तो guys अगर आपको ये animation हटाना है तो आपको simply से आपको अपने setting पर चले जाना है गेम पर चले जाना है और आपको immediate respawn को आपको यहाँ पर enable कर देना है and वापिस से आपको back करना है and अगर आप मरोगे तो आप instantly respawn हो जाओगे just like that so guys अगर आप भी अपने वर्ल्ड में farming कर रॉप्स को grow करते हो तो ये वाला setting करने के बाद आप इसको instantly grow कर सकते हो तो इसको करने के लिए आपको simply से सबसे पहले आपको setting पर चले जाना है and setting पर जाने के बाद आपको यहाँ पर game पर click कर लेना है and यहाँ पर आपको random tick speed 1 पर होगा by default उसको 2500 कर लेना है and इसके बाद instantly आप कहीं पर भी हो भी मारोगे तो आप भी grass instantly grow हो जाएगा तो यह भी आप fun के लिए use कर सकते हो तो आप लोग देख सकते हो sapling कितना जल्दी grow हो जाता है so guys यह वाला जो setting यह हूँ आपके काफी ज्यादा use में आने वाला है इससे आप अपने coordinate को copy कर सकते हो सबसे पहले आपको अपने setting पर जाना है यहाँ पर creator पर जाना है and यहाँ पर आपको enable copy coordinate UI पर click कर लेना है and इसको enable कर लेना है and जैसे ही आप अपना chat command open कर होगी तो आपके उपर में ही दिखा जाएगा coordinate and यहाँ पर आप उसको copy कर सकते हो आपने friend को instantly coordinate copy करके भेज सकते हो so guys अगर आप भी Minecraft pocket edition खेलते होगे तो आपका heart bar है and जो hunger बारे वो top पे आता होगा यह काफी ज़्यादा देखने में भी अच्छा लगता है and खिलने में भी आपको काफी ज़्यादा मजा भी आएगा तो यह भी आप ट्राइक कर सकते हो so guys आप मेरे background पे देख पा रहे होंगे जो enchanted book है वो बिल्कुल भी shiny नहीं लग रहा है काफी ज़्यादा अच्छा लगता है काफी ज़्यादा sign हो तो आप भी यह चीज़ कर सकते हो and बीना sign कि आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा dull लग रहा है and I hope आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा हुआ अगर अच्छा लगा तो लाइक जूर से कर देना चैनल पी नहीं हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलना मिलते नए वीडियो में तब तक लिए बाइ